आज से ठीक 10 साल पहले सारे न्यूज़ चैनल्स पर एक ही खबर फ्लैश हो रही थी, क्या इस धरती पर महाविनाश का डर मंडरा रहा है? क्या 21 दिसंबर 2012 को ये दुनिया खत्म हो जाएगी? सबकी एक आंख टीवी पर थी जहां से लोग इन सारी चीजों के बारे में अपडेटेड रह रहे थे, और दूसरी आंख थी आसमान पर कि अगर कोई भी तबाही आए तो वो उसे अपनी आंखों से देख सके। But today is proof that the world didn't actually end on 21st December 2012 as per the Mayan prediction. Maya एक बहुत ही एंशिएंट कम्युनिटी है जो तीन टाइप्स के कैलेंडर्स को फॉलो करती है। उसमें से एक था द लॉन्ग काउंट कैलेंडर, जिसकी शुरुआत हुई 11 अगस्त 3114 BCE में। This day is called creation. इस कैलेंडर में 13 बक्तुन मेंशन किए गए थे, एक बक्तुन यानी एक लाख चवालीस हजार दिन। थोड़ी मैथ्स कर ले तो ये पता चलता है कि इस कैलेंडर में 5125 से लेके 5128 साल मेंशन थे। मायन बिलीफ्स के हिसाब से इन 13 बक्तून्स का आखिरी दिन सिर्फ उस कैलेंडर का ही नहीं बल्कि पूरे ब्रह्मांड का आखिरी दिन होने वाला है। कुछ रिसर्चर्स ने उस कैलेंडर की कार्विंग्स को डिकोड करना चाहा और तब तक उन्हें एक तारीख मिली 21 दिसंबर 2012। उसके बाद इस डेट को लेकर ऐसा हंगामा मचा था, ये तो आप भी जानते हो और मैं भी। ऑब्वियस सी बात है कि कुछ लोगों ने मायन कैलेंडर को मिस इंटरप्रेट कर लिया, जिसकी वजह से अफवाह उड़ती गई और लोगों को इस टॉपिक में इंटरेस्ट और बढ़ने लगा। आई I mean mean, किसका इंटरेस्ट नहीं बढ़ेगा? We are talking about the end of the world. It's a big thing, bad but a very big thing. ऐसा ही इंटरेस्ट एस्ट्रोफिजिस्ट रिचर्ड गॉट के मन में भी बढ़ते जा रहा था, जिससे उन्होंने एक मैथमेटिकल इक्वेशन ही बना लिया, an equation that predicts the end of humanity. उस इक्वेशन के हिसाब से वी ओनली हैव 760 इयर्स, जिसके बाद 50% चांसेस है कि हम और हमारी ये दुनिया मिट्टी में मिल जाएगी। अब जो शुरू हुआ है उसका अंत तो होना ही है, लेकिन कैसे खत्म होगा ये हमें नहीं पता, but we do have some theories जिन्हें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। एंड ऑफ द सन। शुरुआत करते हैं ऐसे थियोरी से जो थियोरी कम और हमारे सोलर सिस्टम की भविष्यवाणी ज्यादा है। We love to watch sunrise and sunset. उसके खूबसूरती के अलावा सन हमारे अर्थ के लिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसके बारे में तो आपको भी पता है, लेकिन क्या आपको ये पता है कि हमारे सोलर सिस्टम का चमचमाता सितारा असल में चमकता कैसे है? The answer is nuclear fusion. The sun has hydrogen and helium along with other elements. Heat की वजह से हाइड्रोजन का एटम चार्ज या आयनाइज होना शुरू कर देता है। ये चार्ज्ड हाइड्रोजन एटम दूसरे एटम के साथ फ्यूज हो जाता है, resulting into the formation of helium.
इस फ्यूजन की वजह से जो एनर्जी रिलीज होती है वही हमारे सन की लाइट और हीट की वजह बन जाती है। लेकिन फ्यूचर में एक पॉइंट ऐसा आएगा जब हाइड्रोजन पूरी तरीके से एग्जॉस्ट हो जाएगा, helium core will start collapsing upon itself, releasing a certain amount of energy that will make the sun brighter and brighter but not hotter. अब हमारा सन रेड जायंट बन चुका होगा। अब इस फेज में सन 170 मिलियन किलोमीटर्स तक एक्सपांड हो जाएगा और मर्क्यूरी वीनस के साथ हमारे घर यानी धरती को भी निगल जाएगा। सन के इतने नजदीक होने पर यह जाहिर सी बात है कि अर्थ पर सारे वाटर बॉडीज इंक्लूडिंग ओशंस पूरी तरीके से वेपराइज हो जाएंगे, which equals to loss of oxygen and in turn loss of life. जहां आज हम ह्यूमंस इतनी बड़ी civilization बिल्ड कर रहे हैं, वो रेड जायंट के सामने आते ही बस एक लाइफलेस पत्थर बन जाएगा, completely stripped off of its blues and greens. एक बार के लिए समझ लो कि अर्थ रेड जायंट के जोन में जाकर पत्थर बनने से बच गया तो क्या होगा? Well, we lose our dear moon. Red giant के ड्रैग की वजह से मून की ऑर्बिट डीके होना शुरू हो जाएगी, वो रोश लिमिट क्रॉस कर देगा और स्पीयर से रिंग बनकर अर्थ को सैटर्न की तरह मेक ओवर कर देगा। But that won't last long, क्योंकि उस मून टर्न्ड रिंग का डेब्रिस अर्थ पर शावर करते रहेगा। लेकिन अगर उसके पहले ये दो इंसिडेंट्स हुए तो शायद अर्थ एक लाइफलेस पत्थर बनने से बच सकता है। फर्स्टली, हमारी मिल्की वे गैलेक्सी उसी दौरान एंड्रोमेडा गैलेक्सी से टकराने के कगार पर होगी। इसका इफेक्ट हमारे सोलर सिस्टम पर पड़ने के चांसेस भी हो सकते हैं, as it may result into our ejection from the newly formed galaxy. Secondly, अगर सन के रेड जायंट बनने से पहले अगर किसी एस्ट्रॉइड ने अर्थ को आकर इतनी बड़ी टक्कर दे दी कि अर्थ सोलर सिस्टम से ही बाहर इजेक्ट हो गया, तो शायद वो सन से बच पाएगा। लेकिन आगे कुआं है तो पीछे खाई। अर्थ का सोलर सिस्टम से इजेक्ट होना यानी कि आग से बचकर बर्फ में कूदना होगा। हम जितनी दूर सन से जाएंगे, सन हमें एक छोटा सा स्टार दिखना शुरू हो जाएगा और उसकी हीट भी हम तक नहीं पहुंच पाएगी। The final ice age of humanity will begin, freezing every form of life to death and turning earth into a snowball floating into the dark space. अब इस end of the world possibility के टाइमलाइन के हिसाब से हम यहाँ पर कई बिलियन ईयर्स बाद के फ्यूचर की बात कर रहे हैं, लेकिन आने वाले 50-100 सालों का क्या? Geopolitical disputes, increasing green house gases emissions, ये सारे फैक्टर्स तो बढ़ते ही जा रहे हैं and human ignorance is the main reason. Death of deoxygenation, loss of oceans. Red giant के हीट से ओशंस का अर्थ से इवेपोरेट हो जाना अलग बात है और हमारे कर्म का फल यानी कि global warming से ओशंस के death को वेलकम करना अलग। हमारे पूरे सोलर सिस्टम में अर्थ का होना एक मिरेकल से कम नहीं है। Perfect temperature, perfect levels of oxygen for living beings to flourish. Oxygen के वजह से ही तो लाइफ एग्जिस्ट करती है। Thanks to the pandemic that we know that what happens when there is a lack of oxygen. हमारे एटमॉस्फेयर में जितना oxygen है उसमें से 50 टू 80% तो ओशंस से ही आता है। ये बात है करीब ढाई बिलियन साल पुरानी, जब ग्रेट ऑक्सीडेशन इवेंट जिसकी वजह से अर्थ का एटमॉस्फेयर ब्रीदेबल है, सियानोबैक्टीरिया यानी ब्लू ग्रीन एल्गे की वजह से हमारा एटमॉस्फेयर oxygen से भर गया और मल्टी सेल्यूलर लाइफ फॉर्म होने लग गई। लेकिन कुछ 450 मिलियन साल पहले बिल्कुल इसका उल्टा होने लगा। हमारे अर्थ ने अपनी लाइफ में पाँच बड़े मास extinction इवेंट्स फेस किए हैं। उनमें से एक था लेट ऑर्डोविसियन मास extinction, जिसमें क्लाइमेट में सडन शिफ्ट आने की वजह से टेम्परेचर काफी हद तक ड्रॉप हो गया था, enough to freeze the oceans across the planet and eventually kill the sea life. Ocean glaciers में बदल गए, oxygen प्रोड्यूसिंग साइनोबैक्टीरिया वो frozen to death, thus dropping the levels of oxygen in the atmosphere. धीरे धीरे पहले कोल्ड की वजह से और बाद में oxygen लेवल ड्रॉप होने की वजह से धरती पर से सारी लाइफ वैनिश होना शुरू हो गई थी। Fast forward to today, in addition to warming the ocean temperatures, nutrient pollution of coastal environments through fertilizer runoff and nitrogen deposition from the burning of fossil fuels, the algal population is growing drastically. वो कहते हैं ना, anything in excess is a poison. एक समय पर जिस ब्लू ग्रीन एल्गे ने oxygen प्रोड्यूस करके हमारे जैसे कॉम्प्लेक्स लाइफ फॉर्म्स को फॉर्म होने में हेल्प की थी, वही एल्गल पॉपुलेशन का बढ़ता रेट हमारे सिक्स्थ मास extinction को ट्रिगर कर सकता है। एल्गे के death के बाद वो ओशंस में सिंक हो जाते हैं और वहाँ उन्हें बैक्टीरियाज ब्रेक डाउन करना शुरू कर देते हैं। इस प्रोसेस में oxygen कंज्यूम होता है और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज, और global warming की वजह से ओशंस का ओवरऑल टेम्परेचर भी बढ़ ही रहा है, as it is not able to absorb carbon dioxide at the same rate as it did for us since the industrial revolution. ये दोनों फिनोमिनन एक साथ मिलकर हमारे ओशंस को death और deoxygenation की तरफ धकेल रहे हैं by creating dead zones in oceans. In dead zones में oxygen लेवल इतना लो होता है कि एक लाइफ फॉर्म को सपोर्ट करना मुमकिन ही नहीं है। Now because of these dead zones the fish swims on the surface in search of higher oxygen. अब ज्यादा फिश सरफेस पर आएगी तो ओवरफिशिंग तो होगी ही, cause it will serve as a lottery for humans. Overfishing इस हद तक होगी कि स्वॉर्ड फिश, टूना जैसी हाइपोक्सिया सेंसिटिव फिश extinction के कगार पर आएगी, ऐसा किसी ने सोचा भी नहीं होगा। लेकिन इस वजह से पूरा फूड चेन पर असर होगा और ग्रेजुअली स्लो पॉइजन की तरह हमारी पूरी इकोसिस्टम कोलैप्स हो जाएगी। International Union of Conservation of Nature के नए रिपोर्ट के हिसाब से 1950 से 2% ड्रॉप पाया गया है ओशनिक oxygen लेवल्स में। और सबसे डेंजरस बात यह है कि 2100 तक ये प्रेडिक्शन 3 से 4% तक हो सकता है। Nuclear winter followed by nuclear war. Nature की कीमत नहीं जानकर तो हम सेल्फ डिस्ट्रक्शन की ओर बढ़ ही रहे हैं, but we humans are creative enough to have more than one way to kill ourselves along with other 8.5 billion species. 1945 में वर्ल्ड वॉर टू के दौरान अमेरिका ने जापान के दो सिटीज हिरोशिमा एंड नागासाकी पर दुनिया का सबसे पहला एटॉमिक बॉम्ब ड्रॉप किया था। दोनों सिटीज में अप्रोक्सीमेटली दो लाख चौदह हजार लोगों की जानें गई थी। ग्राउंड टेम्परेचर 4000 डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ गया था और रेडियो एक्टिव बारिश जमीन पर गिरकर नेचर को कंटेमिनेट कर रही थी। विक्टिम्स को ट्रीट करने के लिए मेडिकल एक्सपर्ट्स नहीं थे और जो बाहर से आए वो भी इस इंटेंस रेडिएशन की वजह से गुजर गए। कुछ सालों बाद leukaemia, thyroid, breast cancer, lung cancer जैसी long term diseases high than normal rates पर बढ़ने लगी। जो औरतें प्रेग्नेंट थी उनके बच्चे जन्म लेते ही गुजर जाते या किसी डिसेबिलिटी के साथ अपनी जिंदगी बिताते। आज 77 सालों के बाद भी उस ट्रेजेडी के कॉन्सिक्वेंसेस जापान के इन दो सिटीज में दिखाई देते हैं। I hope you all know where I am going with this. आज पूरी दुनिया में तेरह हजार से ज्यादा न्यूक्लियर वेपन्स है। अर्थ को पूरी तरीके से नष्ट करने के लिए भी सिर्फ 100 से हजार सुपर न्यूक्स लगते हैं। और 24 फरवरी 2022 को रशिया ने जैसे ही यूक्रेन को इन्वेड किया, वैसे वर्ल्ड वॉर थ्री के रूमर्स हर न्यूज चैनल और सोशल मीडिया पर फैलने लग गए थे। अगर ये कॉन्फ्लिक्ट सच में वर्ल्ड वॉर थ्री में बदल जाती है और कंट्रीज न्यूक्लियर वेपन्स डिप्लॉय करना चालू कर देती है तो उसका अफेक्ट होगा हर एक इंसान पर, हर एक स्पीशी पर। And this will result in nothing but a mass extinction. Not one but in two lethal phases. Nuclear bomb explode होते ही अराउंड वन थर्ड ऑफ एनर्जी निकल जाती है। That one third energy is nothing but the visible explosion with light and heat release. And aftershock follows this explosion, जिसकी वजह से ग्राउंड पर खड़े सारे स्ट्रक्चर्स मिट्टी में मिल जाते हैं, creating piles of kindling all ready to burn. ये है death फेज वन, जहां पर बॉम्ब डेटोनेट होने की वजह से इमीडिएट डेथ्स होना शुरू हो जाएगी। फायर स्टॉर्म्स हर जगह फैल जाएंगे, खेत और बाकी फूड रिसोर्सेज भी कंटेमिनेट हो जाएंगे, पानी भी कंटेमिनेट हो जाएगा, जिसकी वजह से हम पानी भी नहीं पी पाएंगे, और हवा में एक्सप्लोजन से मलबा बन जाएगा, जिसकी वजह से जानलेवा रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स होने लग जाएंगे। एंड रेडियो एक्टिविटी से एक्सपोज होकर इंसान ही नहीं बल्कि पेड़ पौधे और एनिमल स्पीशी भी डिस्ट्रॉय हो जाएगी और ग्लोबल पॉपुलेशन 99% तक ड्रॉप हो जाएगी। न्यूक्लियर एक्सप्लोजन से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स क्रिएट होगा, जिससे एक एक करके सारे इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स काम करना बंद कर देंगे। तो ये हुआ phase one. Phase two, the aftermath of explosion would be way worse and possibly mark the end of human civilization. कैसे? वेल, scientist के लैंग्वेज में कहे तो nuclear war के बाद climate change ड्रास्टिकली बढ़ जाएगा, मानो जैसे वो स्टेरॉइड्स पर हो। They call it a nuclear winter. जैसे ही सब कुछ आग पकड़ लेता है वैसे ही स्मोक बिल्टअप होना शुरू हो जाता है। It reaches above the clouds in the stratospheric region and start spreading across the sky, blocking the sun. ये सूट सनलाइट को एटमॉस्फेयर में पेनिट्रेट करने से रोक देगा and this is how the death snow begins. Temperatures drop होने लग जाएंगे, बारिश तो एक रेयर फिनोमेनन जैसा बन जाएगा। Death फेज वन से बची पॉपुलेशन इस गिरते टेम्परेचर और फ्रीजिंग विंटर का शिकार बन जाएगी। Crops would fail and food resources would become rare, leading to starvation. और सबसे डरावनी बात तो ये है कि nuclear winter एक डिकेड से भी ज्यादा कंसिस्टेंट रहेगी। चलो एक बार के लिए कंसिडर कर लेते हैं कि एक ग्रुप ऑफ ह्यूमंस ने इस nuclear winter को अच्छे से सर्वाइव कर लिया, तो अब आगे क्या? Will they be able to rebuild human civilization from the scratch? A little too early for that. अभी तो न्यूक्लियर समर आना बाकी है। न्यूक्लियर डेटोनेशन के बाद बहुत सारा नाइट्रोजन ऑक्साइड एटमॉस्फेयर में बन जाएगा as a result of the breaking down of the air. ये NO2 स्ट्रेटोस्फीयर में पहुंचकर ओजोन लेयर को कैटालिटिकली ब्रेक डाउन करना शुरू कर देगा, depleting the sole layer that protects us from the radiating sun. अब जैसे जैसे न्यूक्लियर क्लाउड्स हटने लगेंगे और सनलाइट एक्चुअली पेनिट्रेट होने लगेगी, पूरा अर्थ हार्मफुल यूवी रेडिएशंस का शिकार बन जाएगा। How easy it is to push earth into this state of destruction bare handedly from us humans. Nikita Khrushchev जो कम्युनिस्ट पार्टी के पहले सेक्रेटरी थे, उन्होंने nuclear war के बारे में बात करते हुए ये कहा था, the living will envy the dead, which is sad but true. Climate change, end of our sun, loss of oceans after nuclear winter, ये तीन फिर भी इफ देन वाले theories है, लेकिन मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं होगी कि कैसे हमने ऑलरेडी एक end of the world reality को एक्सपीरियंस करना शुरू कर लिया। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं अबाउट climate change. 2018 में यूएन के साइंटिस्ट ने एक रिपोर्ट पब्लिश की थी जिसके हिसाब से ह्यूमंस के पास climate change को टैकल करने के लिए बस 12 साल बचे हैं। प्री इंडस्ट्रियल एरा से लेकर आज 2022 तक हमारे प्लैनेट ने 1.1 से 1.3 डिग्री सेल्सियस का राइज देखा है। ये slight increase in the earth temperature is pushing all of us towards the dead end. Hurricanes, wild fire, drought, floods जैसे natural disasters बढ़ने लग गए। In fact World Meteorological Organization has reported an increase of natural disasters due to climate change and extreme weathers by the factor of 5. 1770 से 2019 तक वेदर, क्लाइमेट और वाटर हजार्ड्स की वजह से 50% डिजास्टर्स हुए हैं, causing 45% of all death reports and 74% of reported economic loss. हाल ही में एक रिपोर्ट आई थी कि 2030 तक मुंबई और कोलकाता जैसे कोस्टल सिटीज अंडर वाटर होने वाले हैं। If that isn't scary enough, extreme weather की वजह से food production will also be at high risk, poverty will sneak in and diseases and disasters will become unstoppable. In short, climate change is a one way ticket towards apocalypse. 2015 से 2022 आज तक के हॉटेस्ट ईयर्स माने जाते हैं और आप ये जानकर चौंक जाओगे कि कुछ लोग climate change पर विश्वास ही नहीं करते। 10 साल पहले सब ऊपर आसमान पर नजर टिकाए अपोकलिप्स का इंतजार कर रहे थे, बट आज 10 साल बाद हम एक मैन मेड सर्वनाश वाले इवेंट को कंबल की तरह अपने आप पर ओढ़ रहे हैं while seeking warmth and comfort from fuel burning technology and short term gratifications. There are many theories कि ये दुनिया कैसे खत्म होगी, लेकिन सच्चाई सिर्फ एक है। Let's just hope that we don't voluntarily mark the end of this human civilization. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो do let us know in the comment section and yes, do not forget to share and like this video and subscribe to BigBrainco for more such amazing videos.